सब जगह अदानी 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 अदानी। इनका हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के साथ क्या रिश्ता है और कैसा रिश्ता है,
देश जानना चाहता है।
ये देखिए रिश्ता, ये देख लीजिए,
सदस्य प्लीज पोस्टर, मान्य सदस्य,
ये देख लीजिए पब्लिक में है सर,
मान्य सदस्य पोस्टर नहीं, प्लीज पोस्टर नहीं।
ये देख लीजिए। सब जगह हमें सुनने को मिला अदानी। एक लिस्ट आती है दुनिया के सबसे अमीर लोगों की, इस पे ये छह सौ नौ नंबर पे थे चौदह में, छह सौ नौ, छह सौ नौ पीछे बिल्कुल, पता नहीं जादू हुआ, दूस, दूसरे नंबर पे पहुंच गए।
मोदी है तो मुमकिन है।
तो तो मैं थोड़ा जो नरेंद्र मोदी जी का और अदानी जी का रिश्ता है उसके बारे में आपको थोड़ा बता देता हूं।
प्लीज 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 बताइए बताइए।
रूल बनाया किसने बात नहीं है, रूल बदला किसने बात है। सी बी आई ई डी का प्रयोग कर कर जी वी के पर दबाव डालकर हिंदुस्तान की सरकार ने उस एयरपोर्ट को अदानी जी के हाथों में कर दिया।
यही सच है।
सब जगह हमें सुनने को मिला अदानी। ये नाम पूरे हिंदुस्तान में, केरल में, तमिलनाडु में, महाराष्ट्र, कर्नाटका, हिमाचल, कश्मीर, सब जगह अदानी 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 अदानी। और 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 ये नाम नहीं, और इस नाम के बारे में जब लोग बोलते थे मुझसे तो दो तीन सवाल पूछते थे। ये पूछते थे कि ये जो अदानी जी हैं ये किसी भी बिजनेस में घुस जाता है, ये सफलता प्राप्त कर जाता है, ये कभी फेल नहीं होता। और युवाओं ने मुझसे यह सवाल पूछा कि भाई ये हो क्या रहा है, हम भी सीखना चाहते हैं। मोदी जी ने कहा स्टार्टअप करो, हम भी अदानी जी जैसे बनना चाहते हैं, तो भैया किसी भी बिजनेस में घुस जाओ और एकदम सक्सेस हो जाए। यह पहला सवाल था। दूसरा सवाल था कि ये अदानी जी हैं, ये किसी भी बिजनेस में घुस जाते हैं। पहले ये एक दो बिजनेस करते थे, अब ये आठ दस सेक्टर्स में काम करते हैं।
Airports, data centres, cement, solar energy, wind energy, aerospace and defence, consumer finance, renewables, media. तो उन्होंने मुझसे पूछा कि राहुल जी, हाँ
बैठे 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 बैठे।
हाँ धन्यवाद धन्यवाद, पोर्ट्स पोर्ट्स की बात भी थी, पोर्ट्स की बात भी थी। ये भी सवाल पूछा, ये भी पूछा कि भैया एक बात बताइए राहुल जी, बताइए हमें कि अदानी जी का जो नेटवर्थ है वो तीन साल के अंदर, नहीं सॉरी दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार बाईस तक ये आठ बिलियन डॉलर से एक सौ चालीस बिलियन डॉलर कैसे हो गया?
कैसे हुआ? कैसे? मोदी है तो मुमकिन है,
ये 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 दो हज़ार चौदह में ये दो हज़ार चौदह में अगर आप दुनिया की मुस्कुरा रहे हैं, आप बीजेपी में है ना आप, तो ये लिस्ट आती है, एक एक लिस्ट आती है दुनिया के सबसे अमीर लोगों की, इस पे ये छह सौ नौ नंबर पे थे चौदह में, छह सौ नौ छह सौ नौ पीछे बिल्कुल। पता नहीं जादू हुआ, दूस, दूसरे नंबर पे पहुंच गए।
मोदी है तो मुमकिन है।
तो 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 मुझसे पूछा मुझसे पूछा यार बहुत सारे लोगों ने पूछा कि भैया राहुल जी बताइए, हिमाचल हिमाचल में सेब की बात होती है अदानी जी, कश्मीर में सेब की बात होती है अदानी जी, पोर्ट्स की बात होती है अदानी जी, एयरपोर्ट्स की बात होती है अदानी जी, इंफ्रास्ट्रक्चर। अच्छा हम सड़क पे चल रहे हैं, मैं पूछूं किसने बनाई, अदानी जी। तो लोगों ने यह भी पूछा कि राहुल जी ये जो अदानी जी जो हैं, इनकी सफलता कैसे हुई, ये इतने बिजनेसेस में कैसे घुस गए, इतनी सफलता कैसे प्राप्त हुई? और सबसे जरूरी जवाब सवाल, इनका हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के साथ क्या रिश्ता है और कैसा रिश्ता है?
देश जानना चाहता है, देश जानना चाहता है।
तो ये देखिए, ये देखिए रिश्ता, ये देख लीजिए,
सदस्य प्लीज, पोस्टर मान्य सदस्य,
ये देख लीजिए, पब्लिक में है सर,
मान्य सदस्य पोस्टर नहीं, प्लीज पोस्टर नहीं।
ये देख लीजिए, पोस्टर नहीं है सर,
देखिए आप पोस्ट, बैठिए एक मिनट बैठिए। आप पोस्टरबाजी करेंगे तो इधर कहेंगे राजस्थान के मुख्यमंत्री का पोस्टर चिपकाएंगे।
नहीं sir,
पोस्टरबाजी के लिए सदन नहीं है। आप बात कहें, पोस्टरबाजी नहीं।
sir speaker sir, speaker sir, ये स्पीकर सर, स्पीकर सर,
आप वरिष्ठ सदस्य हैं तो पोस्टरबाजी उचित नहीं है, पोस्टरबाजी उचित नहीं है, प्लीज।
राजस्थान के मुख्यमंत्री।
ये सच्चाई है।
This picture was came into the media.
चलिए, पोस्टर नहीं,
बोल दिया और क्या चाहिए?
प्लीज।
तो नहीं स्पीकर सर, वो फोटो वो फोटो है सर, वो पोस्टर नहीं है।
आप वरिष्ठ सदस्य हैं, पोस्टर और फोटो नियम में नहीं है, सदन ने नियम बनाया है।
प्राइम मिनिस्टर की फोटो है सर, उस पर बहुत उनका अच्छा चेहरा दिख रहा है। उसके उनके उनके वहां पे उनके पीछे अदानी का लोगो है, अदानी जी के हवाई जहाज में घुस रहे हैं। तो तो मैंने सोचा कि आज के प्रेसिडेंट्स एड्रेस में मैं थोड़ा जो नरेंद्र मोदी जी का और अदानी जी का रिश्ता है उसके बारे में आपको थोड़ा बता देता हूं।
प्लीज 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 बताइए बताइए।
तो वो आप बता देना। So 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 the relationship begins many years ago when Narendra Modi ji was the chief minister of Gujarat. And when most of India's business was asking questions of the Prime Minister, was against the Prime Minister, one man stood shoulder to shoulder with the Prime Minister. He didn't back down. That's commendable. It's not a joke. He's a, he, he, he was loyal to the Prime Minister. And what did he do? He helped Mister Modi construct the idea of resurgent Gujarat, right? The idea that, the idea that you bring these businessmen together, you bring these businessmen together, and you call it resurgent Gujarat, vibrant Gujarat, they're both, and he was the backbone in setting up that group of people. Okay? And the result of that was tremendous growth of his businesses in Gujarat, expansion of his businesses. I think then the real magic starts. जब प्रधानमंत्री जी दिल्ली आते हैं और दो हज़ार चौदह में असली जादू शुरू होता है। मैंने कहा कि दो हज़ार चौदह में वो छह सौ नौ नंबर पे थे, कुछ ही सालों में वो दूसरे नंबर पे पहुंच गए। कैसे कैसे पहुंचे? मैं आपको बहुत सारी इंडस्ट्रीज में काम करते हैं, मैं आपको दो तीन इंडस्ट्रीज का उदाहरण दे देता हूं। एयरपोर्ट इंडस्ट्री की बात, एयरपोर्ट एयरपोर्ट्स की बात करते हैं। कुछ साल पहले सरकार ने हिंदुस्तान के एयरपोर्ट्स को डेवलप करने के लिए दिया। नियम था, there was a rule that anybody who does not have prior experience in airports cannot be involved in development of these airports. नहीं, गलत नहीं बोल रहा हूं। रूल था कि अगर कोई एयरपोर्ट बिजनेस में नहीं था तो वो इन एयरपोर्ट्स को ले नहीं सकता था। इस रूल को इस रूल को हिंदुस्तान की सरकार ने बदला। किसी ने भी बनाया हो रूल था, किसी ने भी बनाया हो रूल था। रूल बनाया किसने बात नहीं है, रूल बदला किसने बात है। रूल बदला गया तो ये ये रूल बदला गया। उस उस समय मीडिया में इसके बारे में चर्चा हुई थी। रूल बदला गया और अदानी जी को छह एयरपोर्ट्स दिए गए। उसके बाद after that after that India's most strategic profitable airport, Mumbai airport, was taken away by G V K, hijacked by using the agencies. The agencies, agencies को C B I, E D का प्रयोग कर कर G V K पर दबाव डालकर हिंदुस्तान की सरकार ने उस एयरपोर्ट को अदानी जी के हाथों में कर दिया।
यही सच है।
रिजल्ट क्या आया? रिजल्ट आया कि एयरपोर्ट्स में आज अदानी जी चौबीस परसेंट हिंदुस्तान की एयर ट्रैफिक को अपने एयरपोर्ट से निकालते हैं और इकतीस परसेंट एयर फ्रेट उनके एयरपोर्ट्स में से निकलता है। अब यह काम हिंदुस्तान की सरकार और हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री जी ने फैसिलिटेट किया। तो
बताइए, बोलिए वित्त मंत्री, विधि मंत्री जी।
सर ये जो सर ये हाउस में सर ये
मंत्री जी बोल रहे हैं, तुम क्यों ज्ञान बांट रहे हो? बैठ जाओ, मंत्री जी को बोलने दो ना।
चलिए
कानून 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 की बात।
सर, ये यहाँ बहुत गंभीर, सर ये राष्ट्रपति का उद्बोधन को लेकर एक गंभीर चर्चा हो रही है।
अरे लॉ मिनिस्टर हैं ये देश के लॉ मिनिस्टर, बोलिए
जो भी मेंबर कुछ भी बात करे विद फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी, और ये वाइल्ड एलिगेशन अपना एक सोच के आया है, बिना तर्क
ऑथेंटिकेट करें, ऑथेंटिकेट करें।
नो,
के ऐसे वाइल्ड एलिगेशन लगा रहे हैं, ये कोई मतलब नहीं है सर, ये ऐसा नहीं बोल सकते हैं। और वो सर तर्क रखना पड़ेगा, अगर एलिगेशन लगा रहे हैं तो आपको पूरा डॉक्यूमेंट प्रूफ के साथ आपको रखना पड़ेगा,
बोलिए।
दे देंगे, दे देंगे, दे देंगे,
आप ऐसे बातें नहीं कर सकते। और ये गंभीरता को समझिए, ये सदन का चर्चा।
डॉक्यूमेंट्री प्रूफ दे देंगे।